Hello everyone, welcome to zchem chemistry classes. तो भाई आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक करने वाले हैं, vander waals forces, weak chemical forces. Sir ये टॉपिक ना class 11 से स्टार्ट होता है, class 11 होता है, उसके बाद आपका अगर ग्रेजुएशन करोगे बीएससी के फर्स्ट सेम में ये टॉपिक दे रखे हैं, नीट में बीटेक में बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। सर आगे अगर आप करेंगे तो आगे जहाँ जहाँ जैसे जैसे देखते हैं ना chemistry में कोई ना कोई फैक्ट लग रहा है, कहीं पोलैरिटी आ रही है, कहीं फोर्सेज आ रहे हैं, वहाँ पर कहीं ना कहीं इन चीज़ का रोल होता है हमारा vander waals forces का, इसीलिए इनको समझना बहुत जरूरी है। चलिए एक बहुत छोटा सा लेक्चर है, ज़्यादा बड़ा है नहीं। इस लेक्चर के बाद एक हम अगला लेक्चर आएंगे हाइड्रोजन बॉन्डिंग, डिटेल करेंगे, कोई बात नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Vander waals forces क्या होते हैं, यानी weak chemical forces. देखो सर फोर्सेस होते हैं जब कोई भी मॉलिक्यूल बनता है तो दो टाइप के फोर्सेस होते हैं, एक स्ट्रॉन्ग फोर्सेस होते हैं, एक हमारे पास वीक फोर्सेस होते हैं। जो स्ट्रॉन्ग फोर्सेस होते हैं उनको हम बॉन्ड बोल देते हैं। कौन से बॉन्ड बोलते हैं सर? हम कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोलते हैं या फिर कोवेलेंट बॉन्ड बोलते हैं, आयनिक बॉन्ड बोलते हैं। वो हमारे स्ट्रॉन्ग केमिकल बॉन्ड्स होते हैं या स्ट्रॉन्ग chemical forces होते हैं। सर उन्हीं के साथ में मॉलिक्यूल्स के बीच में कुछ वीक अट्रैक्शन फोर्स भी लगते हैं। सर उन वीक अट्रैक्शन फोर्स को हम बोलते हैं क्या भैया? Vander waals forces. क्या बोलेंगे इसको? Vander waals forces, vander waals forces. भाई इसी को हमें समझना है कि ये vander waals forces क्या होता है। तो एक चीज तो समझ में आ गई, क्या आ गई सर? Vander waals forces हमारे एक weak chemical forces होते हैं। Chemical forces का मतलब अट्रैक्शन फोर्स है, हम बोल सकते हैं, ये हमारे वीक होते हैं। बात ये आती है ठीक है सर वीक होते हैं, कौन कौन से होते हैं एक बार ये समझ लेते हैं, उसके बाद में तो फिर इनको पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा, है ना। मैं आपको बता दूं vander waals forces हमारे तीन टाइप के होते हैं सर। कौन कौन से होते हैं? एक होता है हमारे पास dipole dipole interaction, dipole dipole interaction, interaction, ठीक है भाई। पहला हमारा होता है dipole dipole interaction. क्या होता है, कैसा होता है, कैसे करेंगे, ये सारी चीज हम देख लेंगे। अगला हमारा क्या होता है सर? अगला होता है हमारा dipole induced dipole interaction, dipole induced induced dipole interaction, interaction. ये सर दूसरा होता है हमारे पास। पहला dipole dipole interaction, दूसरा dipole induced dipole interaction. Third one जो होता है हमारा वो क्या होता है भाई? वो होता है हमारा instantaneous, instantaneous dipole induced dipole interaction.
आपको सर कुछ नाम है ना जो आप लिख रहे हो, ये कुछ सेम सेम से लग रहा है, समझ में नहीं आ रहा क्या है। कोई बात नहीं भाई, सारी चीज समझ में आएगी, टेंशन ना लो, बिना समझे नहीं जाएंगे। चलिए सर टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम। हमारे पास में हमें ये पता चल गया सर vander waals forces जो होते हैं एक वीक केमिकल फोर्सेज होते हैं जो केमिकल्स के या फिर मॉलिक्यूल्स के एटम्स के बीच में लगने वाले होते हैं, वीक केमिकल फोर्सेज हैं। सर वो तीन टाइप के होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं सर? डायपोल डायपोल इंटरेक्शन हो सकता है, dipole induced dipole interaction हो सकता है, या instantaneous dipole induced dipole interaction होता है। हर मॉलिक्यूल में लगते हैं सर वीक केमिकल फोर्सेस। अब हम क्या करते हैं, हम पहले इंटरेक्शन को पढ़ लेते हैं जिसका नाम है हमारे पास dipole-dipole interaction. सर मेरे को एक चीज है, dipole-dipole interaction तो पढ़ लेंगे, लेकिन मेरे को ये ही नहीं पता कि डायपोल क्या होता है, तो फिर कैसे पढ़ेंगे? इसका मतलब ये है सर मेरे को डायपोल पढ़ना बहुत जरूरी है, मतलब डायपोल को समझना बहुत जरूरी है। एक्चुअल में डायपोल का मतलब क्या होता है सर? हम कहीं ना कहीं फिजिक्स में पढ़ते हैं तो डायपोल ये समझ लेते हैं sir north pole south pole, दो पोल हो गए डायपोल बोल दिया सर, है ना। या फिर हम कहीं chemistry में आते हैं तो वहां पर भी डायपोल होता है, क्या वही नॉर्थ साउथ का फंडा होता है या कुछ अलग होता है? वो सारी चीज क्या है सर, इसके लिए हम बहुत ही प्यार से दो एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। क्या समझ सकते हैं भाई? हम कहेंगे मेरे पास में मान लीजिए दो मॉलिक्यूल हैं, एक है मेरे पास H2 और दूसरा है मेरे पास HCl, ठीक है ना। H2 की अगर मैं बात करूं तो H सिंगल बॉन्ड H होता है, बिल्कुल सही बात है सर। HCl की बात करूं तो वही चीज होती है हमारी H सिंगल बॉन्ड Cl। सर एक बात बताओ, मैंने आपको एक प्लेलिस्ट बनाई थी, आ, कौन सी थी? पीरियोडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एटम, जो पीरियोडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एटम, उसमें हमने atomic radius, ionization energy, electron affinity, electron negativity, Slater rule सारे कर चुके हैं। आप प्लेलिस्ट में जाओगे, आप यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाओगे हमारे में तो वहां पर आपको मिल जाएगी। वहां पर हमने इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी भी आपको सिखाई थी और वहां बताया था कि हाइड्रोजन में और क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी यानी कि वैद्युत ऋणात्मकता किसकी ज्यादा होती है। तो भाई किसकी ज्यादा होती है? हमको पता है सर क्लोरीन की ज्यादा होती है। क्या इधर किसी की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा होगी? उससे पहले एक और चीज ये जान लेते हैं सर, हर एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर? दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन इस बॉन्ड में भी होंगे। अगर मैं बात करूं सर दो इलेक्ट्रॉन हमारे इस बॉन्ड में भी होंगे, होंगे नहीं होंगे? चलो थोड़ा सा बड़ा बना देते हैं, दिखाई दे रहा होगा आई थिंक, है ना। दो इलेक्ट्रॉन इस बॉन्ड में भी होंगे, दो इलेक्ट्रॉन इस बॉन्ड में होंगे। सर इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी क्या थी? इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी थी इलेक्ट्रॉन को खींचने की पावर, कैपेसिटी। सर इनमें, इन दोनों में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी किसकी ज्यादा होगी सर? किसी की ज्यादा। दोनों हाइड्रोजन है ना, जब दोनों हाइड्रोजन है ये इसको खींचेगा वो उधर खींचेगा, दोनों की कैपेसिटी क्या है? बराबर है, बराबर है तो ये इलेक्ट्रॉन्स कहीं जाएंगे सर? नहीं जाएंगे, यहां है वहीं के वहीं बने रहे। लेकिन अगर मैं इनकी बात करूं, अगर मैं इनकी बात करूं तो इन दोनों में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का सेम फंडा है क्या?
नहीं है सर। किसकी ज्यादा होती है? Cl की। किससे ज्यादा होती है? हाइड्रोजन से। अगर क्लोरीन की हाइड्रोजन से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो क्लोरीन क्या करेगा, जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है उनको अपनी ओर खींचेगा, अपनी ओर खींचेगा तो इलेक्ट्रॉन किधर जाएँगे भाई? क्लोरीन की साइड शिफ्ट होंगे। अगर इलेक्ट्रॉन क्लोरीन की साइड शिफ्ट होंगे तो भैया इससे क्या होने वाला है? इससे ये होने वाला है, मुझे पता है सर इलेक्ट्रॉन पर कौन सा चार्ज आता है, नेगेटिव आता है। जब इधर इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं इसका मतलब नेगेटिव चार्ज इधर जा रहा है, नेगेटिव चार्ज इधर जा रहा है, तो क्लोरीन पर कौन सा चार्ज आ जाएगा? सर इधर नेगेटिव आ रहा है तो इधर क्या आ जाएगा मेरा? पॉजिटिव। ये डेल्टा का मतलब पार्शियल। डेल्टा क्या बता रहा है? कंप्लीट नेगेटिव नहीं जा रहा। कंप्लीट नेगेटिव कब जाएगा भाई? H और Cl है, मैं पूरा का पूरा बॉन्ड इधर तोड़ दूँ तो Cl नेगेटिव H पॉजिटिव ही आ जाएगा, फिर इनके बीच में बॉन्ड ही नहीं रहेगा। और बॉन्ड नहीं रहा तो सर इनको आयंस बोलते हैं, ये अलग अलग आयन बन जाएगा, लेकिन हमको आयन नहीं बना रहे। इसमें हो क्या रहा है? इसमें ये हो रहा है भाई इलेक्ट्रॉन थोड़े से शिफ्ट हो रहे हैं। अगर थोड़े से शिफ्ट हो रहे हैं तो बॉन्ड भी रहेगा और इलेक्ट्रॉन ज्यादा इधर पहुँचे तो इस पर कंप्लीट चार्ज ना आकर थोड़ा सा चार्ज आएगा, जिसे हम बोलते हैं पार्शियल चार्ज। पार्शियल यानी आंशिक रूप से आवेश आ जाएगा। इस पर क्या आ जाएगा हमारा पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, इस पर हमारा पॉजिटिव चार्ज। बस सर यही समझ रहे हैं, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं समझ रहा। हमने फिजिक्स में अगर डायपोल मोमेंट की बात करें, डायपोल की बात करें, तो डायपोल में क्या होता है हमारा? नॉर्थ साउथ दो पोल हो गए जो कि एक दूसरे से जुड़े होते हैं। वैसे अगर हम chemistry में बात करें तो हम क्या करें, एक बॉन्ड से जुड़े हुए पार्शियल नेगेटिव पॉजिटिव को हम डायपोल, भाई दो पोल बन गए ना, एक नेगेटिव पोल बना एक पॉजिटिव पोल बना, इसको हम बोलेंगे डायपोल। इतनी बात समझ में आई सर? आकर इतनी बात समझ में आ गई तो ये समझ में आ गई। इसका मतलब क्या है सर? यहाँ पर हमारे पास dipole-dipole interaction है, हमारे पास दो डायपोल हैं, उनके बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, उसे हम बोलेंगे dipole-dipole interaction. सर कहना क्या चाह रहे हो, दो डायपोल कैसे? मतलब, मतलब ऐसे है जैसे कि मान लीजिए मेरे पास में एक डायपोल मैंने ये ले लिया, दूसरा डायपोल मैंने ये ले लिया। सर ये क्या मतलब है? मतलब ये है कि यहाँ पर मेरा निगेटिव चार्ज है, पोल है, इधर मेरा पॉजिटिव पोल होगा। इधर अगर मैं बात करूँ, इसमें मेरा इधर पॉजिटिव पोल और इधर क्या होगा, नेगेटिव पोल। सर ये डायपोल होगा नहीं होगा? मैंने अपनी तरफ से मैंने इस तरह रैंडम वैल्यू बना दी, दिस इज डायपोल। डायपोल है, है बिल्कुल। क्यों है डायपोल? क्योंकि इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव, दो पोल अलग अलग हो गए, तो ये हमारा डायपोल है। सर ये डायपोल है, ये भी डायपोल है, ये भी हमारा क्या होगा, डायपोल होगा। जब ये सर दोनों डायपोल है तो हमने बचपन से एक कहानी बहुत अच्छे से पढ़ी है, कौन सी? कि प्लस और माइनस के बीच क्या होता है, हमेशा अट्रैक्शन होता है, और अट्रैक्शन होता है तो सर क्या इस प्लस और इस माइनस के बीच में कोई अट्रैक्शन नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर, यहाँ पर अट्रैक्शन बिल्कुल होगा। अगर अट्रैक्शन होगा तो भाई लोग यही अट्रैक्शन फोर्स को हम कहते हैं dipole-dipole interaction.
इसको क्या बोलेंगे हम? Dipole dipole interaction. इतनी बात मुझे लगता है आपको समझ में आ रही होगी। सर इतनी बात अगर समझ में आ रही है तो हम क्या बोलेंगे, ये dipole-dipole interaction हो गया। एक डायपोल इधर, दूसरा डायपोल, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। सर इसको बोलेंगे dipole-dipole interaction. सर ये अट्रैक्ट कर रहे हैं तो कोई ना कोई तो इनकी एनर्जी होगी ना। जैसे एक एग्जांपल से वो समझ लेते हैं, जैसे कि सर कोई और एग्जांपल बताना, जैसे अभी जैसे एच सी एल की बात कर रहे थे, ये हमारा एच सी एल हो गया, ये भी हमारा दूसरा एच सी एल हो गया, आगे भी और भी एच सी एल हो सकते हैं, एच सी एल, फिर एच सी एल, फिर एच सी एल, आगे और भी हो सकते हैं। एच सी एल में अभी अभी हमने देखा, क्या देखा सर, ये सी एल की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो इस पर निगेटिव आएगा, हाइड्रोजन पर पॉजिटिव आएगा। सिमिलरली इधर भी निगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ पर भी निगेटिव, यहाँ पॉजिटिव। सर निगेटिव और पॉजिटिव के बीच क्या होता है, अट्रैक्शन फोर्स। तो ये निगेटिव ये पॉजिटिव के बीच अट्रैक्शन होगा, ये निगेटिव ये पॉजिटिव के बीच अट्रैक्शन होगा। अगर इसके बाद कोई पॉजिटिव है तो वहां भी अट्रैक्शन होगा, इससे पहले कोई निगेटिव है तो वहां भी अट्रैक्शन होगा। सर ये जो निगेटिव के और पॉजिटिव के बीच अट्रैक्शन है, इसी को हम क्या बोलेंगे, this is dipole-dipole interaction. ये भी एक डायपोल हो गया, ये भी डायपोल हो गया, ये भी डायपोल हो गया। इसी तरह से बहुत सारे डायपोल्स के बीच में जो इंटरेक्शन होता है that is dipole-dipole interaction. मुझे लगता है इतनी बात समझ में आ रही है। सर एक बात बताओ, हमें एक चीज़ पता है, अगर मुझे किसी बॉन्ड को तोड़ना है तो मुझे एनर्जी देनी पड़ती है। अगर मान लीजिए मुझे इस डायपोल डायपोल के इंटरेक्शन को तोड़ना है, अलग करना है, तो मुझे कुछ ना कुछ तो एनर्जी देनी पड़ेगी ना। इसको ब्रेक करने के लिए कुछ ना कुछ तो एनर्जी देनी पड़ेगी ना। उस एनर्जी का नाम क्या होगा सर? उस एनर्जी का नाम होता है हमारा कीसम एनर्जी। और सर इनके बीच में जो फोर्स लगता है उसे हम बोलते हैं कीसम फोर्स। सर इसी फोर्स की हम बात कर रहे हैं, एनर्जी के बाद में बात करेंगे। तो इनके बीच में जो फोर्स लगता है उसे हम क्या कहेंगे, keesom force. Sir dipole-dipole interaction में जो बीच में फोर्स लगेगा, ये कितनी फोर्स से खींच रहा है, ये कितनी फोर्स से खींच रहा है एक दूसरे को, इनके बीच में जो फोर्स है जिसे हम बोलते हैं कीसम फोर्स। और कीसम फोर्स को तोड़ने के लिए जो एनर्जी दी जाएगी उसे हम बोलेंगे कीसम एनर्जी। सर उसका फॉर्मूला कुछ होता है क्या? बिल्कुल होता है भाई, समझाना है? बिल्कुल समझा दो। चलो एक काम करता हूँ, फॉर्मूला मैं आपको दिखा देता हूँ, जरा सा देख लीजिए इधर, ठीक है। अभी देखिए इधर हम बात करते हैं आपके फॉर्मूले की। तो देखो भाई कीसम फोर्स ये है हमारे पास इंटरेक्शन डायपोल डायपोल, है ना। ये dipole-dipole interaction में ये जो एनर्जी का फॉर्मूला आपको दे रखा है ये है हमारा कीसम फोर्स की एनर्जी। आप इसको नोट डाउन कर सकते हो। क्या है sir, minus mu one square mu two square upon three four pi epsilon naught two four pi epsilon naught का स्क्वायर के टी आर की पावर सिक्स।
ये हमारा एक फॉर्मूला होता है, नॉर्मली इससे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन हाँ इतना होता है कि ये फॉर्मूला डायरेक्ट आपको दे रखे होते हैं तीनों के, और इन तीनों में से ये पूछ सकते हैं कि कीसम फोर्सेस का फॉर्मूला कौन सा है, या फिर हम बोल सकते हैं कीसम एनर्जी का फॉर्मूला, या फिर आने वाले दो अलग-अलग उनमें एनर्जी का फॉर्मूला कौन सा है। तो यहाँ पर एक चीज जाननी है, ये सर माइनस लगा है, माइनस का मतलब क्या होता है? माइनस का मतलब होता है एनर्जी निकल रही। जब कीसम कीसम फोर्स होंगे, दोनों अट्रैक्शन होगा, अट्रैक्शन होता है तो एनर्जी वहां से निकलती है। तो बस वही है हमारा कीसम एनर्जी का साइन यहाँ पर नेगेटिव दे रखा है। सर ये जो म्यू वन है, म्यू वन पहले वाला जो मॉलिक्यूल है उसका डायपोल मोमेंट है, म्यू टू जो है पहले दूसरे वाले मॉलिक्यूल्स का डायपोल मोमेंट है। इन दोनों के बीच अट्रैक्शन होगा ना। जैसे यहाँ पर मैंने क्या किया था, यहाँ पर दोनों ही केस में, सॉरी यहाँ देखिए इधर मैंने इधर ये इसका डायपोल मोमेंट मान लो म्यू वन है, इसका डायपोल मोमेंट क्या है म्यू टू। अगर दोनों मॉलिक्यूल सेम है तो दोनों का डायपोल मोमेंट सेम ही हो जाएगा, अगर अलग-अलग है तो डायपोल मोमेंट अलग-अलग होगा। तो कहने का मतलब ये है मेरा कि अगर हमारे पास में, अगर हमारे पास में कीसम फोर्सेस की एनर्जी की बात करूं तो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, minus mu one square mu two square. अगर अलग-अलग डायपोल है और सेम है तो म्यू की पावर फोर कर देंगे direct, divide by three four pi epsilon naught का स्क्वायर के टी आर की पावर सिक्स। सर म्यू वन आपको पता चल गया डायपोल मोमेंट होता है। दूसरा के क्या होता है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट। के क्या होगा हमारा, बोल्ट्जमान कांस्टेंट। टी हमारा टेम्परेचर है, आर क्या है, आर है इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, पता इतना आपको जानना, आर है इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, टी हमारा टेम्परेचर है, के हमारा बोल्ट्जमान कांस्टेंट है। क्या भाई, बोल्ट्जमान कांस्टेंट। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम वापस अपने अगले वाले पे आते हैं, तो इतना ही है बस भाई। dipole-dipole interaction में यही है, एक डायपोल ये, दूसरा डायपोल भी, बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, इसे हम dipole-dipole interaction बोलेंगे। इसमें जो फोर्स यूज होती है दैट इज कीसम फोर्स, और कीसम फोर्स का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। आगे आ जाइए सर, अगला हमारा dipole induced dipole interaction. Sir पहला समझ में आ गया, दूसरा आसान से आ जाएगा। पहले में हमने केस ये लिया था, दोनों ही हमारे पास डायपोल थे, अभी हमारा केस थोड़ा सा उल्टा है। क्या केस है सर, एक हमारे पास में ये है, कौन है ये, ये है डायपोल, इधर है पॉजिटिव, इधर है नेगेटिव। अभी अगर मैं बात करूं भाई, क्या बात करता हूं, ये मेरे पास में एक दूसरा वाला मॉलिक्यूल आ गया इधर, लेकिन भाई ये हमारा डायपोल नहीं, ये हमारा डायपोल नहीं है, इस पर प्लस माइनस कुछ ऐसे मैंने बना दिए हैं। मतलब मैं बोल सकता हूँ इस, इस तरह बनाने का मतलब है कि प्लस और माइनस समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड है उसमें, मतलब यहाँ पर कहीं पर भी डायपोल नहीं है। हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं सर ये तो हमारा डायपोल है, ये क्या है हमारा डायपोल है, क्योंकि इसमें दोनों पोल अलग अलग है, इसमें अलग अलग नहीं है, तो ये हमारा क्या होगा, नॉन पोलर है। क्या ये नॉन पोलर है।
अब होगा क्या? होगा जी, जैसे इन दोनों को मैं कांटेक्ट में लेके आता हूँ, क्या करता हूँ, इसको मैं इधर लेके आया, इसको मैं इधर लेके आया, जैसे ये एक दूसरे के कांटेक्ट में आएंगे तो इसका पॉजिटिव चार्ज होगा, इसके नेगेटिव चार्ज को अपनी ओर क्या करेगा भैया, अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्ट करेगा तो क्या होगा भैया, ये तो जैसा है वैसा का वैसा रहेगा, ये इधर हमारा क्या, इधर हमारा पॉजिटिव है, इधर हमारा नेगेटिव है। जैसे ही ये इसके कांटेक्ट में आएंगे, इसके नेगेटिव को अपनी ओर खींचेगा और इसके पॉजिटिव में रिपल्सन होगा तो पॉजिटिव दूर जाएगा। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि इसकी जो नॉन पोलर वाला था उसकी शेप भी हमारी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। और अगर शेप चेंज हो गई तो यहाँ पर क्या होगा, नेगेटिव इसको अट्रैक्ट कर लेगा, नेगेटिव को ये, और पॉजिटिव को दूर भगा देगा। तो इससे हुआ क्या, हुआ ये कि ये तो हमारा पहले से डायपोल था, इसको भी इसने किस क्या बना दिया, डायपोल बना दिया। कुल मिलाकर हुआ ये भाई, ये डायपोल था, ये हमारा नॉन पोलर था। जैसे डायपोल इसके पास गया, इसने इसको इंड्यूस्ड किया और इंड्यूस करने के बाद क्या बना दिया, डायपोल। इसने इसको इंड्यूस किया और इंड्यूस करने के बाद डायपोल बना दिया। और जब डायपोल बन गया है तो अब इन दोनों के बीच में क्या होगा भैया, इंटरेक्शन होगा, इंटरेक्शन होगा। सर यही इंटरेक्शन, यही इंटरेक्शन कहलाती है हमारी क्या, dipole induced dipole interaction. Sir पहला case dipole dipole interaction, dipole dipole दोनों में इंटरेक्शन हुआ, dipole dipole interaction होगा, फो-, फोर्स लग रही कीसम फोर्स। लेकिन जैसे हमारे कहाँ पर dipole induced dipole interaction में एक मेरे पास डायपोल है लेकिन दूसरा डायपोल नहीं है। जैसे इस डायपोल को मैं, जैसे ही इस डायपोल को मैं क्या करता हूँ, इस डायपोल को इस नॉन पोलर के पास लेके जाता हूँ, तो ये नॉन पोलर के नेगेटिव को अपनी ओर खींचता है, पॉजिटिव को दूर भगाता है, तो ये भी किस में चेंज हो जाता है, डायपोल में। तो भाई एक डायपोल ने दूसरे को इंड्यूस्ड करके डायपोल बनाया, फिर उसके बीच में इंटरेक्शन लग रहा है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, dipole induced dipole interaction कहा जाता है। सर ऐसे जैसे आपने पिछली बार बता दिया था, क्या बता दिया था कि सर पीछे वाले में हमने ये कहा था एग्जाम्पल में, जैसे एच सी एल का एग्जाम्पल मान ले, वो भी डायपोल डायपोल उनके बीच इंटरेक्शन हो रहा है। सर यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर हम बोल सकते हैं सर एच टू एक पोलर होता है, ओ टू ये हमारा नॉन पोलर होता है, तो एच टू जैसे पानी है, पानी पोलर मॉलिक्यूल है हमारा, और ओ टू जो होता है वो हमारा नॉन पोलर होता है। जब ओ टू पानी में घुली होती है, पानी में अगर O2 नहीं है, अलग है, तो वो नॉन पोलर की फॉर्म में होती है। जैसे ही हमारा पानी में गई तो O2 के इलेक्ट्रॉन्स को ये H2 के मॉलिक्यूल्स अपनी ओर खींचते हैं, पॉजिटिव को दूर भगाते हैं, तो मॉलिक्यूल क्या कर देते हैं, पोलर। तो कुल मिलाकर O2 पहले नॉन पोलर होता है, बाद में पोलर हो जाता है, यानी डायपोल बन जाता है, फिर उनके बीच में इंटरेक्शन होता है। तो कौन सा इंटरेक्शन होता है वो, dipole dipole interaction. सर ये जो एक दूसरे को खींचेंगे इसकी भी कोई ना कोई फोर्स होगी, बिल्कुल होगी सर। उस फोर्स को क्या बोलेंगे, बिल्कुल उसका भी जानना बहुत जरूरी है भाई। उस फोर्स का नाम होता है, इस फोर्स का नाम होता है हमारे पास debye force, debye force.
क्या नाम हो जाएगा भैया? Debye फोर्स। अब बात आती है सर, ठीक है, पहला हमारे में क्या था? कीसम फोर्स, दूसरे वाले में क्या हो गया? Debye फोर्स। ठीक है सर, इन दो debye फोर्स का कोई एग्जांपल वो फॉर्मूला है? बिल्कुल है, देखिए इधर debye फोर्स का एग्जाम्पल वो फॉर्मूला भी हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये हमारा कीसम फोर्स का फॉर्मूला था जो मैंने आपको बता दिया था। Debye फोर्स का फॉर्मूला ये रहा, ये हमारा कीसम का था। अभी हम debye की बात कर रहे हैं, debye फोर्स का फॉर्मूला। Debye फोर्स के फॉर्मूले में क्या है, इसकी जो एनर्जी होती है minus mu square alpha upon four pi epsilon naught का स्क्वायर आर की पावर सिक्स। म्यू क्या है सर? म्यू तो वही है, डायपोल मोमेंट जो होगा, जो पोलर मॉलिक्यूल है उसका डायपोल मोमेंट, ठीक है ना। उसके बाद आर आपको पता दोनों के बीच की डिस्टेंस। बची बात सर ये एक चीज एक्स्ट्रा आ गई, वो है हमारे पास अल्फा। सर ये अल्फा क्या है? अगर मैं अल्फा की बात करूं तो ये है इसका आप पोलराइजेबिलिटी। क्या है? पोलराइजेबिलिटी, मतलब ये पहले एक पोलर था, दूसरा हमारा नॉन पोलर था, तो इस नॉन पोलर को पोलर बनाने में मतलब जो पोलराइजेबिलिटी है वो कितनी है इसकी, कितनी देर में पोलराइज हो पा रहा है, कितना हो गया है, वो उसकी वैल्यू यहाँ पर कितना पोलराइज हो चुका है, मतलब उसकी पोलराइजेबिलिटी। कुल मिलाकर इतना कहना है, ये डायपोल मोमेंट पोलर मॉलिक्यूल का, नॉन पोलर मॉलिक्यूल की polarisability divide by four pi, four pi epsilon naught का स्क्वायर और आर की पावर सिक्स। अगर हम इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे तो हम ये बता सकते हैं कि जो हमारा debye फोर्स है वो कितना है। तो मुझे लगता है ये वाला फॉर्मूला आप नोट कर लेना। तो दो फॉर्मूले हमारे हो गए, एक हमारा कीसम फोर्स का, दूसरा हमारा debye फोर्स का। अब हमारा लास्ट टॉपिक वो भी करते हैं सर, वो क्या हमारा instantaneous dipole induced dipole interaction. ठीक है भाई, इसको करें, बहुत ही सिंपल सा है, इसको भी करते हैं। देखिए भाई पहले की तरह करते हैं सर, इस बार ना कंडीशन हमारी है, पहले केस में हमने लिखे लेते ये भी डायपोल ये भी डायपोल, दूसरे में ये डायपोल ये नॉन पोलर, अब तीसरे में क्या दोनों ही नॉन पोलर आ गए सर। ये हमारा क्या है एक नॉन पोलर, ये क्या है सर ये भी नॉन पोलर है। दोनों के केस में मैंने क्या ले रखा है, ये भी हमारा नॉन पोलर है, ये भी हमारा नॉन पोलर है। अब मैंने क्या किया, अब किसी भी कारणवश, भाई किसी भी कारणवश कुछ भी हो सकता है, किसी भी कारणवश एक मॉलिक्यूल, हम जानते हैं न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स होता है ना, न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स होते हैं, उसके चारों ओर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जब इलेक्ट्रॉन नॉर्मली घूमते रहते हैं वो एक सिमेट्रिकल फेज में घूमते रहता है, है ना, यानी हर जगह चार्ज हमारा बैलेंस रहता है। किसी भी कारणवश कहीं पर मतलब कोई भी इफेक्ट पड़ जाए, कोई एनवायरमेंटल इफेक्ट हो या हम किसी में कोई इफेक्ट डाल रहे हैं, केमिकल फोर्सेस गर्म कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, किसी भी कारणवश अगर एक तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा हो गई तो उधर नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो जाता है और दूसरी तरफ कौन पहुंच जाता है, पॉजिटिव। किसी भी कारणवश एक मॉलिक्यूल क्या हो गया हमारा पोलर, भाई एक मॉलिक्यूल इसमें क्या हो जाता है, पोलर हो जाता है। दूसरा क्या है, दूसरा तो भाई नॉन पोलर है, दूसरा तो हमारा क्या होता है, नॉन पोलर होता है, है? तो इसको हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस डायपोल बन। शुरुआत में ये हमारा क्या था, non polar, this one is non polar, और ये क्या है भाई, ये भी नॉन पोलर था, ये भी क्या है, नॉन पोलर है। अभी किसी कारणवश ये क्या बन गया हमारा, एक डायपोल बन गया, इंस्टेंटेनियस यानी अचानक, तात्क्षणिक, एकदम से क्या बन गया हमारा, डायपोल बन गया। ये अभी भी हमारा क्या है, नॉन पोलर है। सर इसके बाद की कहानी तो आपको समझ में आ गई होगी। क्या समझ में होगी सर, ये पहले नॉन पोलर था, ये नॉन पोलर था, किसी भी कारणवश एक हमारा डायपोल बन गया तो वो दूसरे को डायपोल आराम से बना लेगा ना। जब ये डायपोल है तो इसको भी क्या करता है, इंड्यूस कर देगा, और इंड्यूस करने के बाद दोनों को किसमें चेंज कर देगा हमारा, डायपोल में चेंज कर देगा। सर दोबारा सब इसके हेडिंग से पता चल रहा है, इंस्टेंटेनियस डायपोल बना, उसने इंड्यूस किया, फिर उसको भी डायपोल बनाया, फिर उसके बीच में क्या होगा भैया, इंट्रैक्शन, उनके बीच में क्या होगा ये इंट्रैक्शन, और इसी इंट्रैक्शन को बोला जाता है क्या, instantaneous dipole induced dipole interaction. भाई अब तीनों को समझ लो, अब तीनों को समझ लो क्या करना भाई। मेरे पास में पहला था dipole dipole interaction, dipole dipole interaction हुआ, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन हो गया। फोर्स कौन सा है, कीसम फोर्स। फिर दूसरे में गए, एक डायपोल है दूसरा नॉन पोलर, ये आया इसने इंड्यूस किया, डायपोल बना, इंटरेक्शन हुआ, इसे बोलेंगे dipole induced dipole interaction. Force कौन सा था सर, debye force था। अब आता हमारा, दोनों हमारे नॉन पोलर हैं, किसी भी कारणवश instantaneous dipole induced dipole interaction क्या हो गया हमारा, instantaneous dipole induced dipole interaction is known as dipole induced, sorry instantaneous dipole induced dipole interaction. सही है सर। इसके बीच में भी कोई ना कोई फोर्स लगता होगा, बिल्कुल फोर्स लगता है, और इसके बीच में लगने वाले फोर्स का नाम होता है सर, उसका नाम होता है लंदन फोर्स। क्या होता है भाई, लंदन फोर्स। और अगर इसका फॉर्मूला भी हम जानना चाहें सर, इसका फॉर्मूला क्या होगा तो वो जान लीजिए, इसका फॉर्मूला हमारा क्या होगा, तो सर इसको भी जान लेते हैं, ठीक। इसका फॉर्मूला हमारा ये है, ये वाला लंदन फोर्स का फॉर्मूला ये है। क्या है, minus three H nu alpha square upon four, four pi epsilon naught का स्क्वायर आर की पावर सिक्स। सर आर आपको पता है दोनों के बीच की डिस्टेंस आ गई है ना, आर आपको पता है दोनों के बीच की डिस्टेंस आ गई, अल्फा आपको पता है इन दोनों की क्या हो जाएगी, पोलराइजेबिलिटी आ जाएगी। और हाँ एक चीज आ गई, ये क्या आ गया, H nu. Sir H nu क्या है, एच न्यू की एनर्जी होती है। सर यहाँ पर हम क्या फोटोन वाली एनर्जी की बात करें, फोटोन वाली एनर्जी भी बोल सकते हो, या फिर इसका दूसरा अगर आप दूसरे टर्म में बात करोगे तो इसको आप आयोनाइजेशन एनर्जी भी यहाँ पर रख सकते हो। एच न्यू की कौन सी एनर्जी रखोगे, आयोनाइजेशन एनर्जी, मतलब यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए वो, तो उसे हम आयोनाइजेशन एनर्जी, इस एच न्यू की जगह आप आयोनाइजेशन एनर्जी भी रख सकते हो। तो हमारे तीन फोर्सेज हो गए भाई। डायपोल डायपोल में आया था हमारा कीसम फोर्स, dipole induced dipole में आया था आपका डिबाई फोर्स और इंस्टेंटेनियस वाले में आ गया हमारा लंदन फोर्स। तो इन तीनों फोर्सेस को आप याद रखेंगे, तीनों के नाम आपको याद रखेंगे। मैंने भी याद रखा है, जैसे कि मान लीजिए किसान है वो डिबाई से लंदन चला गया, तो कुछ इसी तरह से याद रखो, keesom debye टू लंदन, ठीक है ना। तो ये हमारा हो जाता है क्या, dipole induced dipole interaction, या फिर हम बोल सकते हैं सर यहाँ हमारे ये कंप्लीट हो जाते हैं, कौन से कौन से कंप्लीट हो जाते हैं हमारे जो vander waals forces है या फिर केमिकल Weak chemical forces हैं। मुझे लगता है ये सारे के सारे फोर्सेस आपको समझ में आ गए होंगे। अगले लेक्चर में हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग लेके आए, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है और टॉपिक भी है। आप इसको दोस्तों के साथ भाई शेयर करो, अगर अच्छा लग रहा है लेक्चर तो भाई शेयर ही करो, और क्या कर सकता हूँ। Thanks for watching.